Hello friends, happy Dhanteras. Dhanteras की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। होप ये फेस्टिवल आपकी लाइफ में प्रॉस्पेरिटी और बहुत ही खुशियाँ लेके आए। आज आप लोग <laughs> अपने परिवार के साथ, अपनी फैमिली के साथ धनतेरस मना ही रहे होंगे, सब लोग शॉपिंग पे निकले होंगे, मिठाइयाँ सबकी मम, किसी की मम्मी बना रही होंगी, किसी की वाइफ बना रही होंगी, किसी की दादी बना रही होंगी, किसी की नानी बना रही होंगी। आप सब लोग अपने परिवार में धनतेरस को एंजॉय कर रहे होंगे। अ, मैं भी अपने फैमिली के साथ आज बाहर गई थी, शॉपिंग करके आई। दिए खरीदे धनतेरस के दिन, लक्ष्मी गणेश के सिक्के खरीदे जिसमें लक्ष्मी गणेश जी बने होते हैं ना, वो वाले सिक्के खरीदे हैं। एक्चुअली मोस्टली लोग क्या करते हैं धनतेरस के दिन लक्ष्मी गणेश को हर बार एक्सचेंज करते हैं, बट मैंने जो सीखा है और मैं जो जिस पर बिलीव करती हूँ कि हर बार धनतेरस के दिन लक्ष्मी गणेश को आप चेंज करके और विसर्जन करके फिर दोबारा से ख़रीद के नहीं लाना चाहिए। हम एक उन, उनमें प्रॉपर पूजा करके उनको अपने घर में स्थापित करते एक साल के लिए, फिर उनको हटा देते, जैसे वो किराए के घर में आए और चले जाओ, फिर दूसरा दूसरा किराएदार आ जाए। नहीं, ऐसा नहीं। मेरा मानना है कि उनको हम एक बार लाएं, उनको प्रॉपर अपने मंदिर में विराजमान कर देते हैं और उसके बाद अगर आपको गणेश लक्ष्मी हर बार लाने हैं तो आप सिक्का ले आइए चांदी का, और चांदी का सिक्का is not that much costly. ये आप अपनी लाइफ में छोटा सा चेंज कर सकते हैं जो कि एक प्लस होगा in terms of environment also और in terms of positivity also. और वैसे सबकी परंपराएँ, सबके कल्चर्स अलग होते हैं, लेकिन जिसका जैसा बिलीफ होता है वो वैसा करता है। बस चीज़ों को सही तरीके से, सही ढंग से करिए और माता रानी, माँ लक्ष्मी आज के दिन आपके घर में बहुत सारी खुशियाँ लाएँ। और मेरे घर में आज तो मैंने आलू की कचौड़ी बनाई थी, क्योंकि मेरे घर में क्या होता है, खाना, क्योंकि कुकिंग मैं ठीक ठाक कर लेती हूँ तो सारी कुकिंग मैं ही करती हूँ। Once again happy Dhanteras, bye.